देखिए, अक्सर हम सभी ट्रेन में कभी ना कभी यात्रा ज़रूर करते हैं। साथियों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ट्रेन में सफ़र के दौरान ऐसी पाँच बड़ी गलतियाँ जो हमें कभी भी नहीं करनी चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि ट्रेन में सफ़र के दौरान ऐसी वो पाँच कौन सी बड़ी गलतियाँ हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। नंबर वन, रेलवे परिसर में सामान ना बेचें। जी हाँ साथियों, रेलवे परिसर में बिना परमिशन के सामान बेचना या फेरी लगाना एक दंडनीय अपराध है। ऐसा करने पर आपके खिलाफ कार्यवाही की जा सकती है। नंबर दो, वेटिंग टिकट कैंसिल होने पर यात्रा ना करें। अगर आपने ऑनलाइन वेटिंग टिकट लिया है और वह अपने आप कैंसिल हो जाती है तो आप उसे साथ में लेकर के यात्रा नहीं कर सकते हैं। ऐसा करते पाए जाने पर टीटी द्वारा आपको बेटिकट माना जाएगा और यात्रा का पूरा किराया वसूलने के साथ ही जुर्माना भी लगा सकेगा। इसके साथ साथ ही टीटी आपको अगले स्टेशन पर भी उतार सकता है। नंबर थ्री, रेलवे टिकट की दलाली करते पाए जाने पर। देखिए, रेलवे में टिकट केवल ऑथराइज्ड काउंटरों या ऑथराइज्ड एजेंट के ज़रिए ही बेचे जा सकते हैं। देखिए, अगर कोई व्यक्ति बिना परमिशन के टिकट बेचता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। नंबर फोर, ट्रेन की छत पर यात्रा करने पर जुर्माना। देखिए, अगर आप ट्रेन में यात्रा के दौरान छत पर बैठकर सफ़र करना करते हैं तो ये अवैध होता है। अगर कोई भी यात्री रेल की छत पर बैठकर सफ़र करता पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ भी रेलवे के द्वारा कार्रवाई की जाती है। नंबर फाइव, बिना परमिशन के दूसरे डब्बे में दूसरे डब्बे में सफ़र ना करें। देखिए, ट्रेन में आपको उसी कोच में सफ़र करना चाहिए जिसका आपने टिकट लिया है। अगर आप ऐसा ना करते पाए गए तो ऐसे में आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है तथा आपके ख़िलाफ़ जुर्माना भी आपको लगाया जाता है। तो साथियों, ये वो पाँच बड़ी गलतियाँ हैं जिनको हमें ट्रेन में सफ़र के दौरान कभी भी नहीं करनी चाहिए। तो इस वीडियो में हमने जाना वो पाँच गलतियाँ जिनको हमें ट्रेन के दौरान और ट्रेन में सफ़र के दौरान कभी भी नहीं करना चाहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएँ, वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।